हेलो एवरीवन गाइस, आप सब लोगों का JAYSHRI'S WONDERLAND में स्वागत है। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग बढ़िया ही होंगे। और आज का व्लॉग हम इधर से सुबह से स्टार्ट कर रहे हैं और अभी हम जा रहे हैं माधोपुर, क्योंकि आज हम जा रहे हैं हमारे कुलदेवी रुक्मिणी भवानी माता जी के मंदिर। तो सोचा कि आपके आपको भी दिखाए, तो अभी मैं आपको दिखा रही थी, वो आगे जा रहा था ना, वो क्या था, कटर था, जो हमारे यहाँ गेहूँ जो है वो पक चुका है। तो अ, कटर Hamare gujarat me aagaman ho chuka है, गुजरात में तो aagaman ho chuka है। और हमारे, अ, ये कौन सा गांव था, सील, हाँ उधर भी aagaman ho chuka है। तो देखो वो आपको सूखा सूखा हुआ दिख रहा है ना, वो सूखा हुआ खेत नहीं है, वो है गेहूं। गेहूं जो है वो पक चुका है, तो ऐसे, अ, क्या बोलते हैं, सूखा हुआ खेत जैसा लग रहा है, बट वो गेहूं है हमारे। अभी गेहूं निकल जाएंगे तो, और उसके आजू बाजू आपको ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा गेहूं, और उसके बाद ग्रीन, फिर, अ, सूखा हुआ और फिर ग्रीन। उधर है ना ग्रीन ग्रीन जो है वो उधर धनिया पत्ती, मेथी, तांजरिया जैसे भाजिया होते हैं ना, वो सब उधर, अ, लगाते हैं। I think वही है, फिर मुझे पता नहीं है क्योंकि <laughs> जो होगा आप कमेंट कर कर ज़रूर बताना क्या होगा वो। तो इधर जो है हम मूल माधोपुर पहुंच चुके हैं। तो देखो सारे सब, आधे शॉप खुले हुए हैं, आधे शॉप बंद है, तो वो खुल जाएंगे थोड़ी देर में। तो देखो ये गांव है, छोटू सा गांव है ये, माधोपुर नहीं बड़ा सा गांव है, क्या कुछ भी बोल रही हूँ मैं। तो इधर जो है माधोपुर में कछुआ उच्छेर केंद्र है, तो उधर जो है वो अभी काम चल रहा है, वो कुछ बड़ा सा बनने वाला है। और इधर जो है बीच में सुबह सुबह भी बीच में इधर माधोपुर बीच में ट्रैफिक है। तो देखो आप इधर जो है वो वाला, ये वाले बीच है ना, वो है ना, मैंने नोटिस किया है, मतलब हम सबने नोटिस किया है कि मैंने जितने भी बीच देखे हैं हमारे यहाँ, तो वहाँ तो <coughs> ग्रीन रंग का ही बीच है, और इधर तो ब्लू रंग का है, मतलब आसमान जैसा ही रंग है। और देखो हम ऐसा लगता है कि ये आसमान जो है वो नीचे आ चुका है, ऐसा लग रहा है। और हमको जाना है पाता की तरफ, तो पाता का रास्ता है वो इस साइड है, तो हम इस साइड जाएंगे। देखो आपने, मैंने आपको बोर्ड दिखाया ना, उस साइड हमको जाना है। तो ये है पाता का रास्ता। और इधर है ना इतनी कुंज गलियाँ है, कुंज गलियाँ, इधर जाओ इधर जाओ, मैं तो, मैं जाऊँ ना अकेले तो मैं तो घूम ही जाऊँगी, ऐसा मैं बोलती हूँ। और मुझे थे ना ये वॉल के पीछे जो, अ, खेत था ना, उसमें ना अच्छा सा था, तो वो मुझे दिखाना था, पर मैं आपको क्या दिखा रही थी मुझे भी नहीं पता। मैं आपको सिर्फ वो ही दिखाया। और आप कहेंगे इस कैमरा मैन को छोड़ ही दो, ये मैं, मैं कैमरा में चलूँगी नहीं, ऐसा मुझे लगता है। मुझे दिखाना क्या था और दिखाया मैंने क्या था। और इधर हम जो है वो मंदिर में पहुंच चुके हैं। तो I hope कि ये सब आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। मैंने लास्ट व्लॉग डाला है रांदल माता जी का, उसमें ज़्यादा व्यूज़ आया है, तो आपको ये वो वाला व्लॉग अच्छा लगा हुआ। Thank you so much उस वाले वीडियो में इतना सारा प्यार देने के लिए। और अभी जो है हम माता जी के मंदिर पहुंच चुके हैं।
इधर जो था अठारह तारीख को हमारा हवन था हवन था तो वो वाला व्लॉग हमारा नहीं शूट किया था, थोड़ा सा शूट किया था तो फिर हमने डाला नहीं था। उधर हमने धाम धूम से मतलब किया था डेकोरेट वगैरह, मंदिर वगैरह डेकोरेट। और ये जो है वो माता जी हमारे वाव है उधर, और इधर मम्मी जो है वो बना रहे हैं, जो देखो सात्विक मम्मी बना रहे थे, और ये फुल ऑफ़ व्यू है माता जी का। और इधर जो है इतना सारा पौधे है मतलब गार्डन इतना बापू इधर जो है वो पुजारी है, उसने इतना अच्छा कर रखा है कि कितने सारे फूल है, नारियल ये क्या क्या है और पता नहीं। और ये रोज़ है ना, पिंक कलर का भी रोज़ है और रेड कलर का, दोनों इतने अच्छे हैं। और देखो कितना बड़ा सा गार्डन है इधर आसपास, तो आप देख सकते हो। और इधर जो है हमारे गौशाला भी है, मतलब गाय वगैरह है, तो उधर गाय वछ वछरा आया है, मुझे हिंदी में नाम भी नहीं आ रहा, मैं क्या बोल रही हूँ। और इधर जो है हम मिट्टी के बर्तन मिल रहे थे, मिट्टी के सब आइटम्स मिल रही थी, तो हम उधर रुक रुक गए थे। और इधर हमने दो चीज़ परचेस भी की थी। तो अभी हम नाश्ता करने के, पेट पूजा तो करनी होगी, तो गाठिया और खमन मतलब गुजरात का स्पेशल हमने मंगाया था, उसके साथ चटनी और चाय तो ऑब्वियसली होगी, हमको इतनी चाय पसंद है। और ये जो मैं आपको दिखा रही थी वो है रईस पुल, जो हमारे इस पुल को बनाने के लिए इतना टाइम लगा था। और तब ऐसा लग रहा था, हम उस साइड से पुल बन रहा था तब हम निकलते थे ना, तो ऐसा लगता था कि भाई ये कब ख़त्म होगा, और बन गया तो इतना अच्छा। उसका रात का जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना वो तो बहुत अच्छा है। और इधर हम घर आ चुके थे, तो घर के घर में आकर हमको भूख लगी थी, इतना नाश्ता किया फिर भी हमको भूख लगी थी, तो हमने बनाया था गेहूँ का डोसा और मम्मी बना रहे थे। और शाम को फिर हमको भूख लगी तो हम भेल खाने लगे, हमने भेल खाई। फिर ऐसे ही वो ऐसा कुछ बनाए, वैसे सब्जियाँ वब्जियाँ नहीं, सिर्फ ममरे और नमकीन डालकर इसमें केचप डालकर फिर फटाफट से हमने खाई। बहुत अच्छी लगी थी क्योंकि हमको भूख लगी थी, इसलिए हमको बहुत अच्छी लगी थी। और हम शाम को हम हमने वो खाया था, इतनी भूख लगी थी, मतलब लगी तो लगी। तो
अंधेरा दिख रहा होगा क्योंकि मैं अभी छत पर अकेली आई हूँ, क्योंकि अभी तो अंधेरा है, तो मैं एक छत पर क्यों अकेली आई हूँ, क्योंकि है ना मुझे ना आज पूर्णिमा है तो उसका चाँद आपको दिखाना है, इसलिए मैं ऊपर चढ़ी हूँ और अकेले चढ़ी हूँ। और इधर जो है मम्मी पापा नीचे बैठे हैं, तो देखो ये जो है वो पूर्णिमा का चाँद है, जैसे कि स्ट्रीट लाइट की वजह से इतना अच्छा दिख रहा है, बट लाइट में तो देखो इतना ऐसा आ रहा है ना कि जैसे जैसे कि क्या बोलूँ मैं, मतलब बहुत अच्छा चाँद है। और ये है ना, ये पता नहीं ये वाली लाइट वो वाली लाइट सब मिक्स होकर मतलब इतना सा हो जाए, पता नहीं, बट अच्छा लग रहा है। देखो मौसम बहुत अच्छा है। और इधर देखो पापा बैठे, हाय।